18 और 19 पर बोलने का मुका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं हमारे राजस्तान के लोगपुरिय मुख्यमंद्री हसो गेलोजी का धन्यवाद करना चाहूंगा कि उन्हों राजस्तान में हर थाने में एक स्वागत कक्स से बनाया गया हमारे विपकस के साथी जो सदेश से कह रहे थे अभी पूर्व में कि वहाँ स्वागत कक्स बनाया है उसकी कोई देखरेक नहीं होती है कोई जाड़ों नहीं निकालता है कोई पानी नहीं रखता है लेकिन जहां तक मेरा मानना है उस स्वागत कक्स से जो एक आम गरीव एकती एक गाव से जो आता है जो पहले दूप में बेटता था अब उस स्वागत कक्स में जाकर अपनी परिवेदना दे सकता है और वहाँ सम्मानपुर्व के स्वागत कक्स में बिठाये जा सकता है और उनकी एफायर भी काटी जा रही है नहीं होती थी मुकदम में जो वर्दी हुई है अब जो पहले थाणों में नहीं होती थी वो सिधी एसपी कार्यले से भी वहाँ से भी इनकी एफायर काटी जाती है लोगों को काफी रहत भी मिलिये मैं इसी के साथ मैंने गड़ा मुरया और काकरादरा जो मैंने चोक्कियों की मांग की थी पाँच चोक्कियों की मांग की थी उसमें से गड़ा मुरया और काकरादरा दो चोकी सीम साब ने खोल दिये उसको लिए मैं सरकार और सीम साब का मेरे विदान से बाजिशेतर के लोगों की और से उनका धन्यवाद देना चाहता हूँ और साथ ही गड़ शिरावाडा, बलवाडा, सत्यरामपूर, यहां और चोकी खोलने की मैं मान करता हूँ सभापती महोदे जी एक आम वेक्ती एक पुलीस में एक विश्वास देखता है, एक नयाई देखता है, एक उम्मिद होती है गरिब की कि मुझे मैं पुलीस के पास जाऊंगा, मुझे नयाई मिलेगा, मुझे सुरक्षा मिलेगी, यूँ करके वो खाने में जाता है लेकिन कभी कभी ऐसा होता है, जो अमीर होता है, पैसा वाला होता है, उसकी सुनी जाती है, उसकी देखी जाती है, और गरिब की नहीं सुनी जाती है HTSC की बात करना चाहूंगा आज मिए इतने साल होके देशाजाद हुए फिर भी एश्टी हेस्सी के साथ आज भी अत्याचार हो रहा है बले जेसल महर देख बले बाड महर देख लो बले जालोर देख लो बले इजर जलावार देख लो बले रास्मन देख लो करते हैं हिंदु मुस्लीम एकता की बाते करते हैं हम सब एक की बाते करते हैं लेकिन आज भी थाणों में हमारे एश्ति हेस्सी के जो सिपाईी disturbing यह सफीन रहें उनके खिलाब हीशन पावना से देखा जाता है उनको काम करने नहीं दिया जाता है अगर अच्छा काम करता है उसको बदनाम किया जाता है अगर अच्छा काम किया तो मेडल बड़े अफसर को मिलता है अगर बुरा हुआ काम हुआ अगर कुछ आपता पड़ी वो छोटे करमचारी और छोटे पर दोला जा में जिस तरह से एकलव को आगे बढ़ने नहीं दिया उसी तरह से आज भी उस एकलव को एकलव को आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है आज भी उनमें पर्तिपा है आज भी उनमें जुनून है लेकिन उनको बड़े अपसरों के साथ सामने बद्धनाम किया जाता है यह चो ने आए सरकार इस पे ध्यान देवें अमल करें और एसी जातिकत बैद बावना जो थाने में हो रही है उसको रोका जाए सबाबती महोदेजी मैं मुझे समय कम दिया है कहना तो कभी मैं कुछ चाता हूं लेकिन ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा एक मेवाड भीलकौर जो भीलो वहां की ससक्रती वहां की रिती रिवाज उस हिसाप से उस बटालियन का इस्तापना क्या था वहां के जो लोकल लोग थे जो इस्थानी लोग थे उनको लिया जाता था लेकिन आज धीरे दीरे उस मेवाड भीलकौर नाम रहे घाली उसमें हमारे है एस्टी के बहुत ही कम बच्चे लिए जा रहे हैं और इस बटालियन का अभी कुछ समय पहले इनका परिवार डुंगवपूर है बासवड़ा है उदेपूर है चितोडगड है लेकिन इन मेवाड भीलकौर की बटालियन को अभी कुछ समय पहले इनका मुख्याल है जालोर पाली अजमेर और भीलवड़ा किया गया है तो मैं आपके मात्यम से सरकार से निवेदन करना चाहूंगा से निवेदन करना चाहूंगा उदेपूर इनका जो भीलवड़ा किया गया उसको आदेश को निरस्त करें और उदेपूर डुंगपूर खेरवड़ा यथावत उनक एक हमारी शुरक्षा करते हैं तो इनका जो आदेश किया है बाहर वो वापस खेरवाडा, डूंगरपूर, उदेपूर वापस यथावद ये बटालियन MBC की की जाए ये मैं मांग करता हूँ और मेवाट भील को और जो बटालियन है ये दराजपूद बटालियन होती है सीख की अलग अलग बटालियन होती है लेकिन हमारे भीलों की एक जो MBC बटालियन है उसमें भी अगर हमारे लोग नहीं लिया जा रहे हैं तो सभापती महोदेजी हमारे साथ ये अन्ना इन्य हुरत क्या हो रहा है मैं मांग करना चाहूंगा कि इसमें जन संख्या के आदार पर पहले 80 या 87% हमारे एस्टी जो भील थे उसको लिया जाता था तो वापस उसी तरजब पर MBC में भरती निकाले और हमारे आदमियों को वहां पर हमारे जो बच्चे हैं उसको लगाए जाए सभापती महोदय जी हमारे टीएस्पी सेत्र में बाहर के जो अतिकारी लगाए हूं टीएस्पी सेत्र का अलग कानूर बना हुआ है कि नोन टीएस्पी का अतिकारी या कर्मचारी टीएस्पी सेत्र में नहीं आ सकता है तो फिर कैसे आ रहे है यहां पर हमारे बाद टीएस् सिपाही वही लगना चांध आज मेरे जीले में दस थाने है उस दस थानों में एश्री का थाने धार कोई नी है क्यूं हमारे साथ अग्रा है नोग लगने चांगे मैं मांग सबसे कि हमारे थाणों में जन संख्या के आदार पर थाने दर लेगए चाहिए और चोक्की ओपर हेड कास्टेबल लगा जायए और शिपाई भी लगा जाए क्युँ क्यूंकि यहाँ से आने वाले जो नोन टिसपी के सेधर के अधिकारी हैं जो शिपाई है के हेड कास्टेबल ए हमारे इस्तानी बासा को समझ नहीं सकते हैं, उनके रितिरी बास समझ नहीं सकते हैं, और वो लिख भी नहीं सकते हैं, हमारे बाहाँ अनपड़ लोगें, शिक्षा की कमी हैं, वो अपनी बासा में, वागणी बासा में उस अधिकारी को समझ नहीं सकते हैं, लेकिन वो बाहर क जो नोन टीएसपी का अधिकारी है वो समझ नहीं पाएगा तो उसकी तकलिफ कैसे दूर होगी तो मैं कहना चाहता हूं कि टीएसपी के अधिकारी और टीएसपी के करमचारी उसमदित थाणों पर लगा जाएं दो मिनट में समाब करें तो बोलने दिया आप नहीं बोलने देगे हम क्या करेंगे हमारी भावना तो समझो कम से दिनू प्लीज कंटिनू दूसरे बोले दूसरों कर बोलने दे तो हमको नहीं बोलने तो आज तक हमको आज तक आगे आना ही नहीं दिया पीछे ही रखा आज त बोलने ही नहीं दिया तो आदिवाइसी कहां से आके बढ़ेगा सभापती महोदेजी मैं जो काकरी डूगरी परकरण हुआ उसमें मेरी विदान सभाज शेत्र के लोग जो निर्दोस लोग थे उन पी आज मुक्रिदमा चल रहा है मैं आपके मात्यम से सरकार से निवेदन करन चाहूंगा कुछ उसमें थर्ड ग्रेट टीचर है को सेकंड टीचर है जो रेगुलर जो जा रहे थे आ रहे थे उनका लोकेशन देखके और उनके मुक्तमा कर दिया और जो वास्तविक उन्यागार वेक्ती थे उनको छोड़ दिया तो मैं चाहता हूं सरकार से निवजन कर जाएं यह मैं मांग करता हूं सभापती महोदय जी हमारे टीच्पी शेत्र आदिवाइसी जन्जाती बाहुली शेत्रे अभी यह हो लिगा तोहार आ रहा है अभी हमारे ढूंडो सभी होता है उसके बाद हमारे कई कल्चर प्रोग्राम होते हैं तो हमारा जो वेक्ती होता ह है वो सांस्करितिक प्रोग्राम में हमारी प्रंपरा है रिती रिवाजे कल्चर है उसमें एक बोतल दो बोतल या तीन लिटर कोई ऐसी सराब रखता है सांस्करितिक प्रोग्राम के लिए लेकिन पुलिस वाले उसका दो बोतल उसके दो बोतल दो लिटर सराब ले जाकर उ बन कर देंगे और अंग्रे जी सराप की दुकाने कुजरात हमारे बोटर से जारिये वहाँ कोई अपसर नहीं रोक रहा है वहाँ कोई पुलिस नहीं रोक रहा है लेकिन जो गड़ी में विचारा वो अपने सास्कृतिक कल्चर के लिए दो लिटर तीन लोटर घर में रख रह मैं दो मिट लूँगा सभापती महोदे जी मैं दो मिंट सर मेरा भी डश्मिंट नहीं हुआ सर मैं देख रहा हूं टाइम सर हमारे एक यह सीरोई का मेटर है कांतिलाल उर्फ कार्तिक भील इसके साथ अन्याय हुआ कई समुझानों दूसरे समुझानों उसके साथ मारपीट की उनको धरने पर बैठना पड़ा यहां के दो एमेले भी जाके धरने पर बैठने पड़े तो यह श्तितिये कि आज भी उसके साथ न्याय नहीं हुआ है अन्याय हुआ है उसकी जमीन हड़पना चाहते हैं इसके मात्यम से उससे मारपीट करवाई और उसकी मर्तिव हो सरकारी नोकरी में भरतिय क्या जाए यह मैं सरकार से मांग करता हूँ सभापती महोदे जी आज भी ST, SC हमारे साथ इत्ता हो रहा है मैं समझ बाता हूँ क्योंकि हमारा कुछ काम नहीं होता है हम कितना भी बोले, कितना भी चिल्ला है लेकिन आज भी हमारे साथ अन्या हो रहा है आज इस देश में जब हम कहते हैं कि छुआचुत नहीं है आज भी छुआ चूथ है आज भी जातिकत भावना एसी हीन भावना रखते हैं मैं सभापती महोदे जी आप से निवेदन करना चाहूँगा कि हमारे शेत्र में कई शेरावाडा है बोकला है सतिरामपूर है बलवाडा है गूगरा है साबली है यहाँ पर कहीं कहीं किसी जगे पत्रा होता है यहाँ पर गस्त बढ़ाई जाए और जो जो मैंने ये मांग की है वो पुरी की जाए यही कहना चाहूँगा मुझे बोलने का मुका दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै ही जै वारत